अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज हम आपके साथ इंटरव्यू स्किल्स शेयर करने जा रहे हैं और इंटरव्यू को कैसे क्वालिफाई किया जा सकता है, चाहे सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन हो, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन हो, बलूचिस्तान या केपी के हो। तो इंटरव्यू की मानी क्या है, इससे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन करवाऊँ। मेरा नाम नसीम चांडियो और मैंने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का इंटरव्यू क्वालिफाई किया है for the post of BPS 17। Interview की बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन है, हम रिटन पार्ट को नहीं यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। What is interview? तो it's a chance of your life to sell your skills and abilities. ये आपकी ज़िंदगी का एक मौका होता है जिसमें आपने अपनी एबिलिटीज़ और स्किल्स को भेजना होता है, जो सामने आपसे इंटरव्यू पैनलिस्ट सवाल करते हैं। तो अहम चीज़ें कौन सी हैं इंटरव्यू स्किल्स के लिए, आइए उसको हम डिस्कस करते हैं। Number one, very important points, आपने अपनी जो है पर्सनालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। काफ़ी दोस्त कॉटन सूट पहन के जाते हैं, वाइट सूट पहन के जाते हैं, तो मैंने अक्सर वो दोस्त जो है फेल होते हुए देखे हैं। तो इंटरव्यू के अंदर बिल्कुल फुल सूट पहन कर जाना है, फुल टाई पहन कर जाना है, अपने कोट का पहला बटन लास्ट तक आपका बंद होना चाहिए, बिल्कुल जेंटलमैन के साथ आपने पर्सनालिटी करके जानी है। उसके बाद नंबर टू, जैसे ही आप इंटरव्यू पैनलिस्ट के सामने आ, देखते हैं उनको, तो आपने ग्रीटिंग्स करनी है, सलाम करना है। अगर दरवाज़ा बंद है तो आपने नाक करके पहले जाना है, पहले नाक करना है, फिर आपने कहना है sir may I come in. पहले ये चीज़ें आपने ज़रूर जो है ध्यान में रखनी है। नंबर थ्री, इंटरव्यू स्किल्स के लिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो है फ्लुएंसी। आपका वॉइस जो है ना बहुत फ्लुएंट होना चाहिए, नो हिजिंग साउंड। काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं, आ, मैंने स I to be according to, no, there should no compromise with your fluency. आपने इंट्रोड्यूस कैसे करवाना है वो मैं आज आपको बिल्कुल एक्सप्लेन करके बताता हूँ। उसके बाद number four, maintain eye contact. ये जो आई कांटेक्ट है आपने लूज़ नहीं करना है। काफ़ी स्टूडेंट्स नीचे अपना सर करके इंट्रोड्यूस करवाते हैं, काफ़ी बच्चे ऊपर सर करके अपना इंट्रोड्यूस करवाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। कहीं बटन जो है ना गिनती क्या करते हैं स्टूडेंट्स, तो ये चीज़ नहीं करना है, आपने बिल्कुल आई कांटेक्ट मेंटेन रखना है तीनों जो पैनलिस्ट बैठे होते हैं।
उसके बाद आपने क्या करना है, जैसे ही आप इंटर हुए, इंटर होते हुए आपने ग्रीटिंग करनी है। ग्रीटिंग के बाद आपने जैसे ही चेयर के सामने आना है तो आपने अचानक नहीं बैठना है, आपने उनसे इजाज़त लेनी है। आपने कहना है May I have a seat please. तो आप पूछ सकते हैं कि मैं सर बैठूँ इस सीट पे, तो जब वो इजाज़त दें तो आप बैठ जाएं, अगर नहीं दे रहे तो फिर आप एक दो तीन सेकंड तक इंतज़ार करके आप बैठ सकते हैं। तो आइए अब सबसे पहले आपने क्या करना है वो आपको मैं आज बताता हूँ। जैसे ही आप बैठे बिल्कुल जेंटलमैन की तरह और दोनों हाथ चेयर के ऊपर रखने हैं और आई कांटेक्ट आपने इंटरव्यू के साथ कम्युनिकेट करना है। चलिए, आपसे पहला ये सवाल किया जाएगा, जी जेंटलमैन आप अपना इंट्रोड्यूस करवाएं। तो आपने इंट्रोडक्शन के टाइम पे आपने सबसे पहले क्या बताना है, उसके बाद क्या बताना है, उसके बाद क्या बताना है, आइए देखते हैं। नंबर वन, आपने अपना फुल नेम बताना है पहले। My name is Naseem Khan, जैसे मेरा नाम माय नसीम खान। उसके बाद आपने क्या बताना है, नंबर टू डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल यानी प्रोफाइल बताना है कि मैं किस प्लेस से ताल्लुक़ रखता हूँ, यानी आपने अपनी प्लेस बतानी है। मेरा नाम जैसे my name is Naseem Khan, I come from district Qambar Shahdadkot. तो आपने पहला नाम जो आपका डोमिसाइल का है, फिर आपने डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल बताना है और उसके डिस्ट्रिक्ट डोमिसाइल के बाद आपने क्या बताना है, आपने एजुकेशनल बैकग्राउंड बताना है, अपनी क्वालिफिकेशंस बतानी है। आपने क्वालिफिकेशन ऐसा नहीं बतानी है प्राइमरी की है, फिर इंटर मिडिल से, फिर इंटर मैट्रिक की है, फिर इंटरमीडिएट, आपने ऐसा नहीं करना है। आपने कहना है माय एजुकेशन स्टार्ट्स फ्रॉम, आपका गवर्नमेंट की है तो आपने गवर्नमेंट को बताना है, अगर आपने प्राइवेट की है तो आपने प्राइवेट बताना है। My education background comes from government या प्राइवेट। उसके बाद आपने इंटरमीडिएट का थोड़ा सा हवाला देना है। I did my intermediate from the board of intermediate and secondary education Larkana. तो ऐसे आपने इंट्रोडक्शन इंटरमीडिएट तक ये करवाना है। उसके बाद फ़ौरन आपने ये नहीं बताना है कि I sought my admission in IR department, in English department, इस तरह नहीं होना चाहिए। आपने कहना है after intermediate I applied in University of Sindh. तो आपने पहले अप्लाई करना होता है, उसके बाद आपको डिपार्टमेंट दिया जाता है। तो I applied in University of Sindh and sought admission with English department, या आपने कहना I started my journey with bachelors in English. तो आपने ऐसे जो है इंट्रोड्यूस करवाना है। और उसके बाद आपने जो यूनिवर्सिटी के टाइम पे यानी फोर इयर्स या कॉलेज के अंदर आपने एक्टिविटीज़ जो की है, for example I was highly active in the declamation, debate and speech competitions, तो मैंने ऐसे इंट्रोड्यूस करवाया था। उसके बाद आपने अपना करंट जो है स्टेटस बताना है, यानी करंट स्टेटस का मतलब है करंट जो जॉब आप कर रहे हैं या आप कोई काम कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैंने उनको बताया था Currently I have been teaching in my private institute for the last four years and I have besides I have a social uh, media platforms where I have been teaching Dawn newspaper uh, where thousands of students are nourishing my lectures free of cost. तो मैंने ये इंट्रोड्यूस करवाया था। इंट्रोडक्शन के अंदर आपने कम्युनिकेशन करनी है अपने इंटरव्यू पैनलिस्ट के साथ, रट्टा नहीं मारना है। रट्टा मारने से गुरेज कीजिएगा। अब ऐसी आपने इंट्रोड्यूस करवाना है, ऐसा करवाना है ताकि अगले बंदे को लगे कि वो मेरे साथ कम्युनिकेट कर रहा है। काफ़ी स्टूडेंट्स रट्टा लगा के चले जाते हैं, तो रट्टे लगाने से आपका इंटरव्यू क्लैरिफाई नहीं हो सकता। अगला बंदा समझ जाता है कि ये रट्टा बच्चा जो है ना लगा कर आया है। बहुत ही सिंपल धीमे आवाज़ के साथ करना है, कहना है my name is Naseem Khan, I come from district Qambar Shahdadkot. I started my very uh, journey of education with government schools. I did my intermediate from the Board of Intermediate and Secondary Education, Larkana. After that, I applied in University of Sindh, got admission in English literature. अब इस तरह बिल्कुल सिंपल से तरीक़ेकार से आपने चीज़ों को बताना है। उसके बाद आपने अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को बताना है। आपकी स्ट्रेंथ क्या है और वीकनेस क्या है। स्ट्रेंथ आपकी है रीडिंग बुक्स और रीडिंग नॉवेल्स या प्लेइंग क्रिकेट, जो भी है आपकी, ये हॉबीज़ के अंदर आ जाती हैं। स्ट्रेंथ अगर आपकी है तो ये हॉबीज़ के अंदर आ जाती हैं। और उसके बाद वीकनेस, वीकनेस भी इस तरह बतानी है ताकि अगले बंदे को पॉजिटिव मैसेज जाए। जैसे मैं किसी बंदे के साथ बंदे को हेल्पलेस देख के, बेबस देख के मैं खुद को रोक नहीं सकता और मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ, ये आपकी वीकनेस है। तो इस तरह जो है ना आप अपना इंट्रोडक्शन करवाएंगे। तो काफ़ी बच्चे परेशान होते हैं कि हम इंट्रोड्यूस कैसे करवाएं। तो बहुत ही सिंपल सी टेक्निक्स मैंने इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर किए हैं। इंशाल्लाह you would have a lot of benefit from my interview uh, video. Inshallah, see you in the next video. Thank you.